Assalamualaikum, कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूअर्स। तो बकरा ईद की आप सभी को बहुत बहुत मुबारकबाद। तो आज अपने चैनल upspecialzaika पर मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए स्पेशल कबाब। तो आज हम बनाएंगे chapli kabab recipe, वो भी मेरे स्टाइल में इंस्टेंट झटपट कबाब की रेसिपी है, बकरा ईद स्पेशल मज़ेदार सी रेसिपी है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को अब स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया एक बोल, बोल में ऐड करेंगे हम कीमा। तो यहाँ पर मैंने मटन कीमा लिया है, आप चाहे तो बीफ कीमा भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने थर्टी परसेंट के करीब थोड़ा सा चिकनाई, जिसे वाइट पार्ट होता है, वो भी पिसवाया। इससे हमारे कबाब बहुत अच्छा और जूसी बनते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स और क्वार्टर टीस्पून अजवाइन, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, जितना नमक आप खाना पसंद करते हैं, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर और इसमें ऐड कर देंगे मुट्ठी भर बारीक कटा हुआ हरा धनिया। साथ ही chapli Kabab बना रहे हैं तो ये टमाटर के बिना कैसे बन सकते हैं, तो इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर, बिल्कुल रेड रेड पका हुआ टमाटर लेना है। वन मीडियम साइज़ की चॉप्ड अनियन और खूब सारी ग्रीन चिली। अगर आप स्पाइसी कम पसंद करते हैं तो ग्रीन चिली थोड़ी कम ऐड कर सकते हैं। इन सभी को हम कर देंगे अच्छे से मिक्स, जिससे सभी इंग्रेडिएंट इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो ये रम बकरा ईद की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। एक बार इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आपकी फैमिली मेम्बर्स को और आपके आस पड़ोस में अगर आप दावत करते हैं ना, तो दावत में जितने भी लोग आएंगे ना, सबको ये मज़ेदार रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें ऐड कर देते हैं एक कप भुना हुआ बेसन। तो बेसन को मैंने हल्का सा तवे पर रोस्ट कर लिया था। एक कप भर के मैंने बेसन लिया है। अगर आपके पास बेसन ना हो तो आप दो अंडों का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं बाइंडिंग के लिए, इससे हमारे कबाब आपस में टूटते नहीं हैं। तो बेसन को भी हम इसके साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हमें एक जितना हमें कबाब का साइज़ रखना है उतना हम अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, लेकिन chapli Kabab थोड़े साइज़ में बड़े-बड़े होते हैं तो आपको बड़े साइज़ का लेना है। और यहाँ पर मैंने एक प्लेट में टमाटर के स्लाइसेस रख लिए हैं। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी टमाटर को चॉप करके ऐड किया है, लेकिन ये देखने में थोड़े ज़्यादा सुंदर लगते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर एक टमाटर का स्लाइस लगा देती हूँ। अब एक पैन में हमें लेना है ऑयल, और ऑयल को हाई फ्लेम पर गर्म करना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें फिर कबाबों को फ्राई करना है। याद रखिएगा, हमें कबाब को लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, जिससे हमारे कबाब अंदर तक फ्राई हो जाए। नहीं तो अगर आप इसको हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे ना तो ये बाहर बाहर से फ्राई हो जाएंगे। अब जो हमने टमाटर के स्लाइसेस लगाए हैं इस पर, वो जब हम इसको पलटेंगे ना तो कभी-कभी ये टमाटर के स्लाइसेस हट भी सकते हैं या फिर नीचे चिपक भी जाते हैं, तो आपको थोड़ा दबाकर इन स्लाइसेस को लगाना है। अब इनकी साइड को हम चेंज कर देते हैं। तो तीन से चार मिनट बाद जब हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई करेंगे तो तीन से चार मिनट बाद इनकी साइज़ को, इनकी साइड को हमें चेंज कर देना है और हल्का सा प्रेस कर देना है।
तो चार से पाँच मिनट में आपके ये मज़ेदार chapli Kabab बनकर तैयार हो जाएंगे। तो within four and five minute में आपके मज़ेदार chapli Kabab तैयार हो जाएंगे। इसे खाएंगे हम मज़ेदार ग्रीन चटनी के साथ। अगर आपको उस ग्रीन चटनी की रेसिपी चाहिए जो हम कबाब के साथ खाना पसंद करते हैं और आप सोचते हैं कि वो रेसिपी कैसी बनेगी, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आप सभी के लिए वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। फिर से लेकर आऊँगी एक मज़ेदार और इंस्टेंट झटपट बकरा ईद स्पेशल रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।